हाय एवरीवन, तो केम छो यार, मजा मा। This is your host and mentor Prem Pandey welcoming you all to Educational Hix. So कैसे हो मुझे कमेंट बॉक्स में जरूर बताना। आज के इस चैप्टर की बात करते हैं, हम पढ़ रहे हैं क्लास 9th के साइंस का चैप्टर नंबर 8 motion, यानी कि गति के बारे में हम पढ़ रहे हैं। हम इस चैप्टर से ऑलरेडी फर्स्ट पार्ट अपलोड कर दिया है मैंने, एंड I hope आपने देखा जरूर होगा उस वीडियो को। हमने फर्स्ट पार्ट में पढ़ा कि भाई एवरेज स्पीड किसे कहते हैं, हम एवरेज स्पीड को कैलकुलेट कैसे करते हैं। हमने और भी बहुत सारी चीजें पढ़ी, जैसे यूनिफॉर्म motion क्या होता है, नॉन यूनिफॉर्म motion किसे कहते हैं, डिस्प्लेसमेंट क्या होता है, हम डिस्प्लेसमेंट को कैसे कैलकुलेट कर सकते हैं, डिस्टेंस क्या होता है, डिस्टेंस को कैसे कैलकुलेट कर सकते हैं। ये सारी चीजें और इस चैप्टर का इंट्रोडक्शन हमने फर्स्ट पार्ट में पढ़ रखा है और मुझे पूरा उम्मीद है कि आपने फर्स्ट पार्ट जरूर देखा होगा। देखो, मेक श्योर कि आपने फर्स्ट पार्ट देखा हो, तभी आपको Part-2 यानी कि ये वीडियो जो आज हम स्टार्ट करने वाले हैं ये आपको समझ में आएगी। इसलिए सबसे पहले फर्स्ट पार्ट देखो। फर्स्ट पार्ट की लिंक आपको इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी, लिंक पर क्लिक करो, वीडियो को जरूर देखो। मैं ये आसमान वाले चांद के बारे में बात कर कि अर्थ का एक्सिस कहाँ होता है, ऑर्बिटल प्लेन कहाँ होता है। चलो एक एक। Now let's get started with topic number 8.3, rate of change of velocity. देखो इस वीडियो में, इस पूरे चैप्टर में एक एक लाइन, एक एक वर्ड हमने एनसीईआरटी का यूज किया है और थोड़ा सा एडवांस इंटरैक्टिव तरीके से आपको समझाने की कोशिश करी है। Rate of change of velocity, इस टॉपिक में हम क्या पढ़ेंगे? हम जानते हैं जब कभी भी हम बाइक चलाते हैं, साइकिल चलाते हैं, कार चलाते हैं, ऐसा तो नहीं है ना कि हम हमेशा एक ही स्पीड से गाड़ी को चलाते हैं। कभी हमारी गाड़ी की स्पीड स्लो होती है, कभी तेज होती है। तो भाई किस टाइम में हमारी गाड़ी कितने स्पीड पे है ये कैसे पता लगेगा? ये पता लगेगा rate of change of velocity को पढ़कर। ठीक है, हम कैलकुलेट करना सीखेंगे, बट उसके पहले मैं आपको दो बहुत ही जरूरी बातें बता दूं। कौन सी बहुत जरूरी बातें? सबसे पहला भाई कि जब भी गाड़ी यूनिफॉर्म motion में चल रही होती है, यूनिफॉर्म motion का मतलब याद है ना, अगर कोई गाड़ी इक्वल डिस्टेंस कवर करती है इक्वल टाइम में, तो हम कहते हैं वो गाड़ी जो है वो यूनिफॉर्म motion से चल रही है। तो यहां पर कहा गया है कि भाई अगर कोई गाड़ी है जो यूनिफॉर्म motion से चलती है, इसका मतलब उसका स्पीड चेंज नहीं हो रहा, the velocity remains constant with time. Example से समझो, जैसे देखो ये गाड़ी है, इस गाड़ी की स्पीड चेंज नहीं हो रही, एक ही स्पीड से ये गाड़ी हर जगह जा रही है। मान लो एक घंटे में इस गाड़ी ने 20 किलोमीटर कवर किया, तो अगले एक घंटे में ये गाड़ी 20 ही किलोमीटर जाएगी, अगले एक घंटे में भी ये गाड़ी 20 ही किलोमीटर जाएगी। मतलब इस गाड़ी की जो स्पीड है 20 किलोमीटर प्रति घंटा कांस्टेंट है। तो मैं यही बताना चाह रहा था आपको कि भाई जब गाड़ी यूनिफॉर्म motion से चलती है तो उसका जो स्पीड होता है ना वो चेंज नहीं होता, लेकिन वहीं पर जब गाड़ी नॉन यूनिफॉर्म motion से चलती है, नॉन यूनिफॉर्म का क्या है भाई, गाड़ी जो है ना वो अनइक्वल डिस्टेंस कवर करे, अनइक्वल डिस्टेंस कवर करे इक्वल टाइम में, अनइक्वल डिस्टेंस कवर करे इक्वल टाइम में, तो उसे हम कहते हैं व्हाट, नॉन यूनिफॉर्म motion. ठीक है, नॉन यूनिफॉर्म motion में क्या होता है, स्पीड चेंज होती रहती है। कभी गाड़ी की स्पीड धीरे हो जाएगी, कभी बहुत धीरे हो जाएगी और कभी बहुत तेज हो जाएगी। तो नॉन यूनिफॉर्म motion में जो गाड़ी की स्पीड होती है ना वो चेंज होती रहती है, वेलोसिटी वैरीज। तो ये दो बातें हमेशा याद रखना। क्या, जब गाड़ी यूनिफॉर्म motion से चलती है तो गाड़ी की स्पीड रुकी हुई होती है, मतलब सेम होती है, कांस्टेंट होती है। लेकिन वहीं पर जब गाड़ी नॉन यूनिफॉर्म motion से जाती है तो उस गाड़ी की जो स्पीड होती है वो चेंज होती रहती है। गाड़ी की स्पीड अलग-अलग टाइम पर अलग-अलग वैल्यू मिलेगी हमें। हो सकता है कि जो गाड़ी है हमारी, फिर से देखो इसको, हो सकता है हमारी गाड़ी यहाँ से 20 किलोमीटर जाने में 20 किलोमीटर प्रति घंटे की स्पीड से चल रही हो, लेकिन यहाँ से यहाँ जाने में हो सकता है 10 किलोमीटर प्रति घंटे की स्पीड से चल रही हो, यहाँ से यहाँ जाने में हो सकता है 30 किलोमीटर प्रति घंटे की स्पीड से चल रही हो। मतलब गाड़ी की स्पीड हमारी नॉन यूनिफॉर्म motion में चेंज होती रहती है, लेकिन यूनिफॉर्म motion में चेंज नहीं होती है। चलो let's move to our next topic. हमारा नेक्स्ट टॉपिक आता है what, to express the change in velocity of an object we are introducing new physical quantity and that is acceleration. इसी चीज को कैलकुलेट करने के लिए कि भाई हमारी गाड़ी की कौन से समय कितनी स्पीड है, इस चीज को कैलकुलेट करने के लिए हमें एक नए फिजिकल क्वांटिटी के बारे में बताना पड़ेगा इस चैप्टर में, जिसको हम एक्सेलरेशन कहते हैं। क्या होता है एक्सेलरेशन देखेंगे, लेकिन अभी एक कॉमन सा समझ लो। एक्सेलरेटर का मतलब क्या होता है, आपके बाइक में एक्सेलरेटर लगा होता है, आपके कार में एक्सेलरेटर लगा होता है, उसका काम क्या होता है, गाड़ी को धीरे करना या गाड़ी को तेज करना। तो बिल्कुल यही है, एक्सेलरेशन का मतलब यही है, गाड़ी का तेज होना या गाड़ी का धीरे होना। चलो एक फिगर देख लो, गाड़ी तेज से आई धीरे से गई, एक्सेलरेटर का कमाल है। ठीक है, चलो अब हम एक्चुअल में जानते हैं कि भैया एक्सेलरेशन कहते किसे हैं, what actually is acceleration. Definition क्या कहता है एक्सेलरेशन का, ये देखते हैं। The measure of the change in velocity of an object per unit time. क्या कह रहा है, कह रहा है कि भाई कितनी वेलोसिटी चेंज हो रही है हर एक सेकेंड, हर एक मिनट में, इसी को हम एक्सेलरेशन कहते हैं। नहीं समझे, चलो एक एग्जांपल से समझते हैं। जैसे देखो इस इंसान को ध्यान से देखना, ये इंसान शुरुआत में धीरे चल रहा होता है, फिर थोड़ी तेजी से भागता है, फिर थोड़ा धीरे हो जाता है, फिर तेज से भागता है। मतलब इस इंसान की क्या है, स्पीड चेंज हो रही है। मान लो यहाँ पर इस इंसान की जो स्पीड है वो मान लेते हैं हम 5 मीटर पर सेकेंड है, और यहाँ पहुँचते पहुँचते इसकी स्पीड मान लेते हैं बढ़ गई हो, 10 मीटर पर सेकेंड हो गई हो, और यहाँ से यहाँ आने में इसकी स्पीड और कम हो गई, यानी हो सकता है 6 मीटर पर सेकेंड हो गई हो। और फिर यहाँ से आगे जाने में ये बहुत तेजी से जाता है तो हो सकता है कि स्पीड की स्पीड थोड़ी और बढ़ गई हो। मतलब हमने देख लिया कि यहाँ पहुँचने में इस, इस इंसान की स्पीड 5 मीटर पर सेकेंड थी, जब यहाँ पर पहुँचा तो हमने देख लिया इसकी स्पीड 10 मीटर पर सेकेंड है, जब यहाँ पर पहुँचा तो हमने ये भी देख लिया कि इस, इसकी स्पीड यहाँ पर 6 मीटर पर सेकेंड है, जब यहाँ पर पहुँचा ये तब हमने देखा कि इसकी स्पीड ये है 20 मीटर पर सेकेंड है। अब आपको ये निकालना है, ये कैलकुलेट करना है कि भाई यहाँ से यहाँ आने में ये जो इंसान है ये तेज चला या धीरे चला, और यहाँ से यहाँ आने में ये इंसान तेज चला या धीरे चला, यहाँ से यहाँ आने में ये इंसान तेज चला या धीरे चला, और कितना तेज चला कितना धीरे चला, इसी को हम एक्सेलरेशन कहते हैं। अगर हमने निकाल लिया कि ये इंसान यहाँ से यहाँ जाने में कितना स्पीड बढ़ाया, इसी को एक्सेलरेशन कहते हैं। कितना स्पीड घटाया, इसी को एक्सेलरेशन कहते हैं। कैसे निकाल सकते हो तुम एक्सेलरेशन? मान लो यहाँ पर 5 मीटर पर सेकेंड था, यहाँ पर 10 मीटर पर सेकेंड था, तो ये है हमारी इनिशियल पोजीशन, मतलब जहाँ से इंसान चला था और जहाँ तक ये चला है, यहाँ से यहाँ, इसी के बीच का हमें मान लो एक्सेलरेशन पता करना है। क्या करोगे? तुरंत देखो एक्सेलरेशन का फॉर्मूला क्या है, change in velocity upon time taken. मतलब क्या है चेंज इन वेलोसिटी, मतलब यहाँ से यहाँ आने में कितनी वेलोसिटी चेंज हुई, यानी 10 मीटर को 10 मीटर पर सेकेंड को माइनस कर दो 5 मीटर पर सेकेंड से, 5 मीटर पर सेकेंड से माइनस कर दो और अपॉन टाइम टेकन, कितना टाइम लगा उसको नीचे लिख दो, 0 से 1 सेकेंड, यानी 1 सेकेंड लगा यहाँ पहुँचने में। तो 10 माइनस 5 हो जाएगा हमारा क्या, 5 मीटर सेकेंड का माइनस का स्क्वायर। एक्सेलरेशन जब भी हम निकालते हैं तो उसकी यूनिट यही होती है, मीटर सेकेंड माइनस टू। मतलब हमने यहाँ पर निकाल लिया भाई कि ये जो इंसान है वो 5 मीटर सेकेंड का माइनस टू इतनी स्पीड और बढ़ाया तब जाकर यहाँ पर वो पहुँचा है, ठीक है। और ऐसे ही मान लो यहाँ पर 10 मीटर पर सेकेंड थी और यहाँ पर पहुँचते पहुँचते इसकी स्पीड कम हो गई, मान लो 6 मीटर पर सेकेंड हो गई। अब हमें निकालना हुआ कि इसने कितना एसिलरेट किया, तो कैसे निकालेंगे? तुरंत इसको, इसको माइनस करो, 6 मीटर per second minus 10 metre per second upon कितना टाइम लगा, एक सेकेंड का टाइम लगा, ठीक है। तो भाई 6 मीटर में से 10 मीटर माइनस करना है, मतलब माइनस में जाएगी वैल्यू, माइनस फोर मीटर सेकेंड का माइनस टू। माइनस में क्यों आया आंसर, मतलब स्पीड क्या हुई है, कम हुई है, डिक्रीज हुई है। तो आई होप आपको एक्सेलरेशन पूरा समझ में आ गया होगा कि भाई स्पीड बढ़ना और स्पीड घटना, इसी को एक्सेलरेशन कहते हैं। इसी को हमने कैलकुलेट कर लिया तो समझ लो हमने एक्सेलरेशन निकालना सीख लिया, ठीक है। चलो इसको और एग्जैक्ट वे में समझते हैं। एक्सेलरेशन को तुम कैसे कैलकुलेट कर सकते हो, कैसे कैलकुलेट कर सकते हो। If the velocity of an object changes from an initial value u to the final value v in time t, the acceleration a is a equal to v minus u upon t. क्या क्या रहा है, ध्यान से समझना इस एग्जाम्पल से। मान लो कोई ऑब्जेक्ट है, वो यहां से इनिशियल वैल्यू मतलब यहां से चलता है, ठीक है, यहां से चलता है। मान लेते हैं चलते टाइम इसकी स्पीड u मीटर पर सेकेंड है। अब ये गाड़ी यहां से चलता है, अपने फाइनल पोजीशन मान लो यहां पहुंचता है। यहां पहुंचने में इस स्पीड, इस, इस, इस साइकिल की स्पीड मान लो v मीटर पर सेकेंड हो जाती है, v मीटर पर सेकेंड। कितने टाइम में, टी टाइम में, मतलब यहां से यहां जाने में टी टाइम लगा। अब तुम्हें मान लो एक्सेलरेशन पता करना है तो क्या करोगे, v minus u upon t, v minus u upon t। समझ गए एक्सेलरेशन निकालते कैसे हैं। मान लो जितनी, जितनी स्पीड से गाड़ी चली है वो स्पीड हो गई हमारी u, जितनी स्पीड से गाड़ी पहुंची है वो हो गई हमारी स्पीड v। v को माइनस कर दो u से और अपॉन कितना टाइम में पहुंची है, टाइम t। यही हो गया हमारा एक्सेलरेशन। इसी को हम एक्सेलरेशन का नाम देते हैं। आई होप आपको समझ में आ गया होगा कि एक्सेलरेशन कहते किसे हैं। अच्छा, ये तो समझ लिया हमने, हम एक क्वेश्चन भी करेंगे इस पर, हम एक्सेलरेशन निकालना सीखेंगे कि कैसे एक्सेलरेशन को निकाल सकते हैं। बट इसके पहले टकले बूझो के बिना बाल वाले सर में एक आइडिया आया है। इसने कहा कि भैया ऐसे motion को हम क्या कहते हैं, what we call to this type of motion. मतलब देखो यहां पर क्या हो रही है कि पहले साइकिल की स्पीड नॉर्मल है, फिर धीरे धीरे हो रही है, फिर तेज हो रही है। अब ऐसे motion को हम क्या कहते हैं, जब किसी भी ऑब्जेक्ट की जो स्पीड होती है अगर वो ज्यादा हो रही है, कभी कम हो रही है, तो इस टाइप ऑफ motion को हम एक्सेलरेटेड motion का नाम देते हैं। समझ में आया? अभी देखो बूझो ने क्या पूछा था, बूझो ने पूछा था कि भैया जब कभी गाड़ी धीरे चलती है कभी तेज चलती है तो ऐसे motion को हम क्या कहते हैं। तो सीधा सीधा लिखा गया है कि भाई a motion of an object in which स्पीड अप, स्पीड अगर बढ़ती है और स्पीड अगर घटती है तो इस तरीके के motion को हम एसिलरेटेड motion का नाम देते हैं। अब देखो भाई, एसिलरेशन दो तरीके की हो सकती है, या तो पॉजिटिव एसिलरेशन होगा या तो निगेटिव एसिलरेशन होगा। पॉजिटिव एसिलरेशन का मतलब क्या है, अगर वेलोसिटी यानी किसी भी ऑब्जेक्ट की स्पीड टाइम के साथ बढ़ता है तब तो हम कहेंगे कि पॉजिटिव एसिलरेशन हो रहा। लेकिन अगर कोई भी ऑब्जेक्ट की स्पीड टाइम के साथ डिक्रीज हो जाती है, घट जाती है, तो हम कहते हैं कि भाई निगेटिव एसिलरेशन हुआ है। क्या है पॉजिटिव एसिलरेशन, निगेटिव एसिलरेशन हम पढ़ेंगे, बट उसके पहले एक बहुत जरूरी बात मैं आपको बता दूं कि एसिलरेशन की जो एसआई यूनिट होती है वो है मीटर सेकेंड का माइनस टू, दैट मीन्स कि मीटर सेकेंड माइनस टू पावर में आता है। तो ये है हमारा एसिलरेशन की यूनिट। अब हम जब भी आगे एसिलरेशन कैलकुलेट करेंगे ना तो उसकी यूनिट हम यही रखेंगे, मीटर सेकेंड का माइनस टू। चलो पॉजिटिव एसिलरेशन क्या होता है? पॉजिटिव एसिलरेशन मतलब सिंपल सी चीज, अगर स्पीड बढ़ती है तो। फॉर एग्जाम्पल मैं तुम्हें दिखाता हूं, देखो डिफिनीशन क्या है कि जब फाइनल वेलोसिटी ग्रेटर हो इनिशियल वेलोसिटी से तो एसिलरेशन पॉजिटिव होता है। मतलब क्या है, मतलब देखो इस स्पीड, ये, ये, ये जो फुटबॉल है हमारा, जब यहां पर रुका हुआ है तो मान लेते हैं इसकी स्पीड जीरो मीटर सेकेंड है क्योंकि रुका हुआ है ये, ठीक है। अब इसकी स्पीड धीरे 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 बढ़ती है, बढ़ती है, बढ़ती है, बढ़ती है और आखिरकार ये लास्ट में टेन मीटर पर सेकेंड पर पहुंच जाती है। यहां पर स्लो होती है, यहां पर फास्ट होती है स्पीड। तो इस केस में क्या हुआ, स्पीड हमारी टाइम के साथ, कोई भी मान लो टाइम लगा हो, मान लो दो मिनट लगा हो यहां से यहां पहुंचने में, ठीक है, तो टाइम के साथ स्पीड बढ़ा ही तो है ना, इंक्रीज हुआ है। तो ऐसे एसिलरेशन को हम पॉजिटिव एसिलरेशन का नाम देते हैं। चलो निगेटिव एसिलरेशन मतलब जब स्पीड कम हो, जब final velocity is less than initial velocity. मान लो जब ये फुटबॉल चलना स्टार्ट किया था तो हम मान लेते हैं इसकी स्पीड पांच मीटर पर सेकेंड थी, लेकिन धीरे धीरे ये स्लो होती गई, धीरे धीरे स्लो होती गई, बहुत धीरे हो गई और यहाँ पहुंचने पर इसकी स्पीड तीन मीटर पर सेकेंड ही रह गई, ठीक है। तो यहाँ पर क्या हुआ, यहाँ पर वेलोसिटी डिक्रीज हुई है, पांच मीटर सेकेंड से तीन मीटर सेकेंड हो गई, ठीक है। मान लो दो मिनट लगा इसे यहां से यहां पहुंचने में, लेकिन इसकी स्पीड क्या हुई है, कम हुई है। तो जब स्पीड कम हो तो एसिलरेशन निगेटिव होता है, जब स्पीड ज्यादा हो तो एसिलरेशन पॉजिटिव होता है। Is it clear? अब हमारा नेक्स्ट पॉइंट आता है मेरे भाई, यूनिफॉर्म एसिलरेशन क्या है और नॉन यूनिफॉर्म एसिलरेशन क्या है। हम अभी तक यूनिफॉर्म motion और नॉन यूनिफॉर्म motion के बारे में पढ़ा है। देखो यूनिफॉर्म जहां भी आ जाए, यूनिफॉर्म का मतलब समय के साथ चलना है, नॉन यूनिफॉर्म का मतलब समय के साथ नहीं चलना है। सो सिंपल। तो भाई यूनिफॉर्म एसिलरेशन किसे कहते हैं, डेफिनेशन देखो, a body has a uniform acceleration. कोई ऑब्जेक्ट, कोई बॉडी तब यूनिफॉर्म एक्सेलरेशन में होती है जब वो सीधे चल रही हो और सीधे चलते चलते वो अपनी स्पीड बढ़ाए। कैसे बढ़ाए? इक्वल अमाउंट में स्पीड बढ़ाए इक्वल टाइम में, मतलब हर एक मिनट, हर एक सेकेंड या हर एक घंटे में वो अपना इक्वल स्पीड बढ़ाए, तब तो वो यूनिफॉर्म एक्सेलरेशन कहलाता है। जैसे देखो इस ट्रक को देखो, मान लो ये ट्रक खड़ी है, चल नहीं रही है, तो इसकी स्पीड हम मान लेते हैं जीरो मीटर पर सेकेंड मान लिया। अच्छा, अब ये ट्रक यहां से यहां तक आती है एक मिनट में, तो हो सकता है इसकी स्पीड बढ़ गई हो, दो मीटर पर सेकेंड हो गई हो। एक मिनट के बाद ये स्पीड गाड़ी यहां आती है तो इसकी स्पीड और बढ़ती है, चार मीटर पर सेकेंड हो जाती है। एक मिनट बाद फिर और इसकी तेज स्पीड बढ़ती है, छह मीटर पर सेकेंड हो जाती है, और स्पीड बढ़ती है और एट मीटर पर सेकेंड हो जाती है। इस केस में क्या हुआ है, इस केस में ये जो ट्रक है ना, इसने अपना स्पीड इक्वल अमाउंट में बढ़ाया है इक्वल इंटरवल ऑफ टाइम में, मतलब हर एक मिनट में ये जो ट्रक है ये टू मीटर पर सेकेंड की स्पीड बढ़ा रही है। देखो दूसरे मिनट में इसकी स्पीड कितनी हो गई, two plus two four metre per second. अगले मिनट में इसकी स्पीड कितनी हो गई, four plus two six metre per second. अगले मिनट में इसकी स्पीड कितनी हो गई, six plus two eight metre per second. तो इस तरीके के एक्सेलरेशन को हम यूनिफॉर्म एक्सेलरेशन कहते हैं। समझ में आया? अच्छा, नॉन यूनिफॉर्म एक्सेलरेशन क्या है? It's so simple. जब कोई ऑब्जेक्ट, जब कोई बॉडी नॉन यूनिफॉर्म एक्सेलरेशन में होती है, इसका मतलब क्या है? इसका मतलब उसका जो वेलोसिटी है यानी स्पीड है वो अनइक्वल अमाउंट में चेंज हो रहा है, लेकिन इक्वल टाइम में। क्या कह रहा है समझो, ध्यान से समझो। मान लो ये ट्रक जब यहां पर खड़ी है तो इसकी स्पीड जीरो मीटर पर सेकेंड है। अब एक मिनट बाद ये ट्रक जब यहां से चलकर यहां पहुंचती है तो हो सकता है कि इसकी स्पीड मान लेते हैं चार मीटर पर सेकेंड हो गई हो। फिर ये जो ट्रक है ना, ये अपनी स्पीड कम कर देता है, देखो और धीरे हो गया, अब इसकी स्पीड दो मीटर पर सेकेंड हो गई। फिर देखो फिर इसने अपना स्पीड और धीरे कर लिया, हो सकता है इसकी स्पीड वन मीटर पर सेकेंड हो गई हो। अब देखो यहाँ पर थोड़ा सा तेज किया इसने अपना स्पीड, हो सकता है पांच मीटर पर सेकेंड हो गया हो। तो आप इस केस में देख पा रहे हो, इस केस में कोई fixed amount of velocity increase नहीं हो रही है। यहां पर चार मीटर सेकेंड बढ़ा दिया इसने, यहां पर दो मीटर सेकेंड कम कर दिया, यहां पर एक मीटर सेकेंड कम कर दिया, यहां पर तीन चार सीधा बढ़ा दिया। तो ये क्या है? ये है अनइक्वल अमाउंट में वेलोसिटी इंक्रीज हो रही है, लेकिन टाइम तो वही एक ही मिनट लग रहा है। तो इस तरीके के एक्सेलरेशन को क्या कहते हैं हम?
नॉन यूनिफॉर्म एक्सेलरेशन कहते हैं। आमतौर पर जो हम लोग बाइक चलाते हैं, हम लोग गाड़ी चलाते हैं ना, तो हम लोग नॉन यूनिफॉर्म एक्सेलरेशन में ही गाड़ी चलाते हैं। कभी हमारी गाड़ी की स्पीड स्लो हो जाती है तो कभी तेज हो जाती है, ट्रैफिक आती है तो स्लो हो जाती है, खाली रोड होता है तो हमारी गाड़ी की स्पीड जो होती है वो तेज हो जाती है। और ऐसे motion को, ऐसे एक्सेलरेशन को हम नॉन यूनिफॉर्म एक्सेलरेशन का नाम देते हैं। यूनिफॉर्म एक्सेलरेशन पर गाड़ियां बहुत कम चलती हैं, केवल हाईवे वाईवे पर यह पॉसिबल हो पाता है कि हम लगातार एक ही स्पीड से चलते रहें, ठीक है। तो इसे यूनिफॉर्म और इसे नॉन यूनिफॉर्म एक्सेलरेशन कहते हैं। Now now next comes example number 8.4। This is going to be your first numerical from class 9th science. भैया इस न्यूमेरिकल को हम पहली बार साथ में करने जा रहे हैं। पहला न्यूमेरिकल है, थोड़ा ध्यान से देखना। हमें इस न्यूमेरिकल में एक्सेलरेशन कैलकुलेट करना है। तो एक्सेलरेशन का फॉर्मूला तो पता है ना तुम्हें, क्या है मेरे भाई? Acceleration equal to final velocity, final velocity, velocity का मतलब आप स्पीड ही समझकर चलना, final velocity minus initial velocity. Final velocity यानी हमारा हो गया जिस स्पीड पर गाड़ी पहुंची है, और इनिशियल वेलोसिटी का मतलब जिस स्पीड से गाड़ी चलना शुरू करी थी, और इसी को हम अपॉन कर देते हैं टाइम से, कितना टाइम लगा, तो भैया हमारा एक्सेलरेशन निकल जाता है। नहीं समझे? चलो फिर से ध्यान से देखते हैं हम कह क्या रहा है। कह रहा है कि भाई starting from a stationary position Rahul pedals his bicycle to attain a velocity of 6 metre per second in 30 second. ध्यान से सुनना क्या कह रहा है। कह रहा है कि भाई हमारा एक राहुल नाम का बंदा है, राहुल, राहुल नाम का एक बंदा है, और ये क्या है, ये स्टेशनरी पोजीशन पर खड़ा है, मतलब ये अपने साइकिल के साथ रेस्ट पर है, रुका हुआ है। भाई जब रुका हुआ है तो इसके साइकिल की स्पीड कितनी होगी? 0 मीटर पर सेकेंड। साइकिल चली नहीं रही है तो स्पीड कैसी, जीरो ही तो होगा ना। अब देखो कह रहा है कि भाई जब जीरो मीटर पर सेकेंड पर राहुल खड़ा था तो उसके बाद राहुल ने अपने साइकिल को पैडल मारना स्टार्ट करता है और अगले 30 सेकंड में उसके साइकिल की स्पीड बढ़कर 6 मीटर पर सेकंड हो जाती है। यानी अगले 30 सेकंड में जब यहां ये साइकिल पहुंचती है, अगले 30 सेकंड में जब ये साइकिल यहां पहुंचती है तो इसकी स्पीड अब कितनी हो गई है, 6 मीटर पर सेकंड की हो गई है। अभी खत्म नहीं हुआ है, आगे देखो। उसके बाद भैया हमारे राहुल जी ना ब्रेक लगाते हैं, साइकिल में ब्रेक लगाते हैं। यहां तक पहुंचने के बाद अब वो साइकिल में ब्रेक लगाते हैं और अगले 5 सेकंड में इस साइकिल की स्पीड थोड़ी कम हो जाती है और कम होके कितनी हो जाती है, 4 मीटर पर सेकेंड। अब आपसे पूछ रहा है कि भैया आप ये अगले 5 सेकेंड में हुआ है, ठीक है, ध्यान रखना ये हमारा जो हुआ है ये 30 सेकेंड में हुआ है और ये 6 मीटर से 4 मीटर आने में 5 सेकेंड लगा है। देखो सीधा सीधा लिखा गया है, लिखा गया है कि नहीं। अब हमें पता करना है एक्सेलरेशन, और वो भी बोथ द केसेस, दोनों, दोनों केसेस में। पहला केस, फर्स्ट केस जब यहां से यहां साइकिल आई और दूसरा केस जब साइकिल यहां से यहां आई, तो इन दोनों केसेस में हमें एक्सेलरेशन पता करना है। सबसे पहले क्या करोगे भैया, सबसे पहला केस हम सॉल्व करते हैं, फिर हम दूसरा केस सॉल्व करेंगे, ठीक है। सिंपल सा फॉर्मूला होता है एक्सेलरेशन का, एक्सेलरेशन इक्वल टू v यानी फाइनल वेलोसिटी माइनस u यानी इनिशियल वेलोसिटी अपॉन कितना टाइम लगा। तो भैया फाइनल वेलोसिटी मतलब जहां पर अपनी गाड़ी पहुंची है, फर्स्ट केस में यहां ही तो पहुंची है ना गाड़ी, तो भैया हमारा फाइनल वेलोसिटी हो जाएगा 6 मीटर पर सेकेंड। इनिशियल वेलोसिटी u मतलब जितनी स्पीड से गाड़ी चली थी, तो 0 मीटर हो गया, 0 मीटर पर सेकेंड। कितना टाइम लगा भाई, 30 सेकेंड लगा। कितना टाइम लगा, 30 सेकेंड लगा, तो 30 सेकेंड हम लिख देंगे नीचे। कैलकुलेट कर लो, छह एक कम छह, छह पचे तीस, मतलब हो गया क्या हमारा one upon five metre second का माइनस टू। भैया एक्सेलरेशन जो होता है हमारा ना, उसकी यूनिट यही होती है मीटर सेकेंड का माइनस टू। अगर आप इसे पॉइंट में कन्वर्ट करना चाहो तो 0.2 मीटर सेकेंड माइनस का 2। हमारे फर्स्ट केस में एक्सेलरेशन इतना रहा। अब दूसरे केस में भी देखते हैं, दूसरे केस में भी वही सेम फॉर्मूला लगाएंगे, v minus u upon t। अब देखो v मतलब फाइनल वेलोसिटी। अब जब यहां से साइकिल हमारी चली है, यहां से जब साइकिल चली है तो फाइनल वेलोसिटी क्या है, ये है ना हमारा 4 मीटर पर सेकेंड। तो हमारा लिखेंगे भैया हम 4 metre per second minus initial velocity, मतलब जितनी स्पीड से गाड़ी चली थी 6 मीटर पर सेकेंड से चली थी, 6 मीटर पर सेकेंड अपॉन हम कर देंगे कितना टाइम लगा है, 5 सेकेंड लगा है भैया, 5 सेकेंड लगा है। चलो काटना पीटना स्टार्ट करते हैं। ये माइनस, माइनस वाला ज्यादा है ना वैल्यू, माइनस में 6 है, प्लस में 4 है, तो वैल्यू हमारी माइनस में आएगी। माइनस टू मीटर पर सेकेंड को डिवाइड करेंगे हम 5 मीटर सेकेंड। अब इसको, इसको काट दोगे ना तो हमारे वैल्यू कुछ पॉइंट में आ जाएगा, माइनस 0.4 मीटर सेकेंड का माइनस टू। ये है हमारा दूसरी केस में एक्सेलरेशन। दूसरी केस में देखो एक्सेलरेशन माइनस में है, मतलब स्पीड कम हुई है। यहां देखो एक्सेलरेशन हमारा पॉजिटिव है, यानी स्पीड बढ़ी है। ठीक है, समझ में आया आपको? कोई दिक्कत तो नहीं है ना एक्सेलरेशन कैलकुलेट करने में? बिल्कुल नहीं होगी मेरे भाई, कैसे होगी। अब चलते हैं हम अपने नेक्स्ट टॉपिक पर। Topic number 8.4, graphical representation of motion. Wow भैया देखो इस टॉपिक से ना आपके क्लास 9th के साइंस में डायरेक्टली 5 नंबर का क्वेश्चन पूछा जाता है, लिख के ले लो। ग्राफ बनाने के लिए 5 मार्क्स का क्वेश्चन आता है। देखो 8.4 में हमें करना क्या है, हमें किसी चलती हुई चीज के Motion को ग्राफ में शो करना है। भाई कोई चीज चल रही है ना, बस हमें उसी चीज को ग्राफ में दिखाना है। कैसे करेंगे मैं आपको बताऊंगा, लेकिन इसके पहले मैं आपको बता दूं कि भाई हम ग्राफ बनाते क्यों हैं। देखो सिंपली लिखा गया है कि graphs provide a convenient method to present basic information. Graph में ना हम बहुत आसानी से अलग-अलग चीजों को शो कर सकते हैं। अच्छा, एग्जाम्पल के तौर पर आप एक चीज याद करो, जब कभी भी आप क्रिकेट मैच देखते हो, जब कभी भी आप लाइव क्रिकेट देखते हो टीवी पर, तो आपने देखा होगा कि भैया हर ओवर के बाद ना ऐसे कुछ लाइन आ जाती है, ऐसे लाइन आ जाती है। इस लाइन में दो अलग-अलग टीमों के कंपैरिजन किया जा रहा है कि भाई इस टीम का कितने ओवर में कितना रन था, ये हरी वाली टीम का कितने ओवर में कितना रन था, तो ये कंपेयर किया जा रहा है ना। तो यहां पर इतनी बेसिक इंफॉर्मेशन को इजीली शो कर दिया गया। अब हमें डायरेक्टली पता चल जाएगा ना कि कितने ओवर में कितना रन बना है। तो बिल्कुल यही काम होता है ग्राफ्स का। अच्छा, एक और आपने देखा होगा कि जब कभी भी हम मैथ्स क्लास 9 की मैथ्स लगा रहे होते हैं ना, तो उसमें एक चैप्टर है linear equation in two variable. अब इस चैप्टर का कोई भी क्वेश्चन बिना ग्राफ बनाए तुम सॉल्व नहीं कर सकते हो, ठीक है। चलो ये सब तो बात हो गई कि यूजेस ऑफ ग्राफ क्या है, हम ग्राफ बनाते क्यों हैं, क्योंकि हम छोटी-छोटी इंफॉर्मेशन को आराम से ऐसे लाइन बनाकर शो कर सकते हैं, इसलिए हम ग्राफ बनाते हैं। इस चैप्टर में हम ग्राफ बनाकर अलग-अलग ऑब्जेक्ट के motion के बारे में सीखेंगे। मतलब कोई ऑब्जेक्ट चल रही है तो उसकी स्पीड क्या है, उसकी स्पीड क्या है, ये हम ग्राफ से सीखेंगे, ठीक है। उसकी डिस्टेंस, उसने कितना डिस्टेंस कवर किया, ये भी हम ग्राफ से सीखेंगे। उसने कितना टाइम लगाया, ये भी हम ग्राफ से सीखेंगे। तो मतलब आज के इस चैप्टर में ग्राफ का यूज हम क्यों करेंगे, हम ऑब्जेक्ट के motion को दिखाने के लिए, ठीक है। We can use line graph. In this case line graph show dependence of one physical quantity such as distance और velocity to another quantity such as time. कह रहा है कि भाई जब कभी भी हम लाइन ग्राफ बनाते हैं ना, तो दो चीजें आपस में डिपेंडेंट होती हैं। जैसे यहां पर ओवर और रन एक दूसरे के डिपेंडेंट है, मतलब जब ओवर बढ़ रहा है तो रन भी बढ़ रहा है, एक दूसरे के डिपेंडेंट है ना। ऐसे ही जब हम अब ग्राफ बनाएंगे इस चैप्टर में ना, तो हम दो चीजों को देखेंगे कि उन दोनों में डिपेंडेंसी क्या है। जैसे हम डिस्टेंस यहां पर रखेंगे और यहां पर हम टाइम रख देंगे, फिर हम देखेंगे कि ये दोनों चीजें डिपेंडेंट कैसे हैं। ऐसे ही हम एक और चीज देखेंगे, हम वेलोसिटी यहां पर रख देंगे, मतलब किसी गाड़ी की स्पीड इस लाइन में लिखेंगे और कितना टाइम लग रहा है वो इस लाइन में लिखेंगे। तो इन दोनों चीजें भी कैसे एक दूसरे से डिपेंडेंट है वो भी हम लाइन ग्राफ बनाकर सीखेंगे। समझ गए? तो भैया आज हम ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन ऑफ motion करने वाले हैं, जिसमें सबसे पहला ग्राफ आता है हमारा distance time graph. ठीक है, डिस्टेंस टाइम ग्राफ क्या होता है? The change in the position of an object with time can be represented on the distance time graph. आपसे क्लियरली कह रहा है कि भाई डिस्टेंस टाइम ग्राफ का हम यूज कहाँ करते हैं? हम इसलिए यूज करते हैं ताकि हम आपको आसान भाषा में ये रिप्रेजेंट कर पाए, ये दिखा पाए कि कोई भी ऑब्जेक्ट ने कितना अपना पोजीशन चेंज किया है, यानी कोई भी ऑब्जेक्ट है वो कितनी दूर गया है और उस दूरी को कवर करने में उसे कितना टाइम लगा है। देखो विथ टाइम, इस चीज को हम डिस्टेंस टाइम ग्राफ से सीखेंगे। और adopting a convenient scale of choice, हम अपने हिसाब से यहाँ पर वैल्यू रख सकते हैं। यहाँ पर 20 मिनट दिया है, हम चाहें तो यहाँ पर 20 घंटे भी कर सकते हैं, 40 घंटे कर सकते हैं, 60 घंटे कर सकते हैं। हम अपने कन्वीनियंस के अनुसार यहाँ पर स्केल चूज कर सकते हैं। ठीक है, मैं सारी चीजें अभी आपको डिस्टेंस टाइम ग्राफ के बारे में बता रहा हूँ। ठीक है, जो डिस्टेंस टाइम ग्राफ होता है उसमें जो एक्स एक्सिस है, एक्स एक्सिस कहाँ होता है किसी भी ग्राफ में, ये जो हॉरिजॉन्टल लाइन होती है, this is called what, X axis. तो इस ग्राफ में एक्स एक्सिस पर हमने टाइम को लिया है, ये देखो टाइम एक्स एक्सिस पर है, और ये जो वर्टिकल लाइन होती है we call it X axis. तो यहां पर इस ग्राफ में, डिस्टेंस टाइम ग्राफ में टाइम एक्स एक्सिस पर होता है और डिस्टेंस हमारा हमेशा वाई एक्सिस पर होता है। ठीक है, distance time graph can be employed under various conditions where objects move with uniform speed, non uniform speed, remain at rest. आपसे कह रहा है कि भाई जो हमारा डिस्टेंस टाइम ग्राफ होता है हम उसको अलग-अलग तरीके से अपने काम में ला सकते हैं, अपने, अ, अपने वर्क में हेल्प में ला सकते हैं, या यूं कह लें कि आपके एग्जाम में तीन अलग-अलग कंडीशंस पर आपको क्वेश्चन पूछ सकता है। नहीं समझ में आया? देखो सिंपली आपसे, अ, एग्जाम में एक डायरेक्ट क्वेश्चन ये पूछ सकता है कि अगर कोई ऑब्जेक्ट यूनिफॉर्म स्पीड से चल रही है, यानी उस ऑब्जेक्ट की स्पीड चेंज नहीं हो रही है, तो इसके लिए आपको ग्राफ प्लॉट करना है। और कोई ऑब्जेक्ट ऐसा है जो अपनी स्पीड बार-बार चेंज कर रहा है, जो ऑब्जेक्ट नॉन यूनिफॉर्म स्पीड से चल रहा है, इस ऑब्जेक्ट के भी ग्राफ को प्लॉट करने के लिए आ सकता है। ये दूसरा क्वेश्चन बन सकता है इस टॉपिक से। और रिमेन एट रेस्ट, कोई भी ऑब्जेक्ट अगर रुका हुआ है तो उसे हम कैसे डिस्टेंस टाइम ग्राफ में दिखाएंगे, this is going to be your third question from this topic. तो इस टॉपिक से आपको यही तीन क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं। नाउ वी विल सी कि अगर कोई ऑब्जेक्ट यूनिफॉर्म स्पीड से चल रहा है तो इसके motion को हम डिस्टेंस टाइम ग्राफ में कैसे प्लॉट करेंगे। आपको एग्जाम में डायरेक्टली ये क्वेश्चन पूछ सकता है कि भाई plot distance time graph for uniform motion. कोई ऑब्जेक्ट अगर एक ही स्पीड से चल रहा है, इसके लिए आपको डिस्टेंस टाइम ग्राफ प्लॉट करना है, क्या करोगे, किन चीजों की जरूरत है आपको।
पढ़ते हैं। Let us consider an example of uniform motion. हम यहाँ पर एक यूनिफॉर्म motion का एग्जाम्पल ले रहे हैं और इसी motion को हम ग्राफ में प्लॉट करेंगे। एक एग्जाम्पल लेते हैं कि एक बस का ड्राइवर है जो अपनी बस को लगातार एक ही स्पीड से चला रहा है, कांस्टेंट स्पीड से चला रहा है, which is indicated by the speedometer. और इस बात का पता ड्राइवर को, इस बात का पता ड्राइवर को अपने बस में लगे हुए स्पीडोमीटर को देखकर चलता है। हर गाड़ी में स्पीडोमीटर लगा होता है जो गाड़ी की स्पीड को बताता है। तो इस ड्राइवर ने देखा कि इसके बस की स्पीड लगातार एक ही बनी हुई है, लेकिन इसने स्पीड नहीं बताई हमें। और इसने ये भी देखा कि इसका बस जो है ना हर दो मिनट में एक किलोमीटर चल रहा है। अब आपको इसके लिए डिस्टेंस टाइम ग्राफ प्लॉट करना है, स्पीड पता करना है। चलो आ, समझते हैं इसके पहले कुछ चीजें। जैसे बस है, ये यूनिफॉर्म motion में कब चलेगी? जब ये बस देखो एक किलोमीटर जाने में दो मिनट लगा रही है, मतलब एक किलोमीटर जाने में दो मिनट, दो किलोमीटर जाने में फिर अगला दो मिनट, ठीक है, दो प्लस दो चार मिनट, हाँ, फिर अगला एक किलोमीटर जाने में फिर से वही दो मिनट लगा, ठीक है, दो मिनट प्लस दो मिनट छह मिनट, मतलब हर दो मिनट में एक किलोमीटर जा रही है। और इसी चीज को हमें ग्राफ में दिखाना है। तो यहां पर आपको एक रॉ डाटा दे दिया गया है, इसी डाटा के बेस पर आपको ग्राफ प्लॉट करना है। लेट्स एग्जैक्टली मूव की how to plot a graph. Graph कैसे बनाते हैं हम? ग्राफ बनाने के लिए जैसा हमने बताया, आपको ये एक्स एक्सिस जो है, एक्स एक्सिस एक लाइन खींच देनी है, ऐसे एक्स एक्सिस पर लाइन खींच देनी है और यहां पर आपको टाइम लिख देना है कि भाई गाड़ी ने कितना टाइम लगाया। जैसे मैंने अपने डाटा के अनुसार लिख दिया कि दो मिनट, चार मिनट, छह मिनट, आठ मिनट, दस मिनट, बारह मिनट, चौदह मिनट, मैंने अपने डाटा के अनुसार यहाँ पर लिख दिया। और मैंने ये भी लिख दिया कि अपनी गाड़ी जो है वो कितना डिस्टेंस कवर करती है। तो हमें बताया गया है कि दो मिनट में एक किलोमीटर, तो हम एक किलोमीटर, दो किलोमीटर, तीन किलोमीटर, चार किलोमीटर, पांच किलोमीटर, छह किलोमीटर हमने यहाँ पर लिख दिया। अब आपको प्लॉट करना है ग्राफ। अब एक्चुअल में काम क्या है आपका, आप देख रहे हो कि आपकी गाड़ी की स्पीड हर दो मिनट में एक किलोमीटर चल रही है, हर दो मिनट में एक किलोमीटर, हर दो मिनट में एक किलोमीटर। देख रहे हो, बहुत ध्यान से देखना, ग्राफ प्लॉट करना बहुत आसान है। आप देख रहे हो, आप ऐसे लाइन बना लो, आप ऐसे तुरंत लाइन बना लो कि भाई ऐसे ऐसे हमारी गाड़ी चल रही है, मतलब दो मिनट में एक किलोमीटर, चार मिनट में दो किलोमीटर, छह मिनट में तीन किलोमीटर। बस अब इन्हीं पॉइंट के सीधे पर आपको एक लाइन खींच देनी है। ये पॉइंट जहां पर मिल रहे हैं ना, यहीं पर आपको एक लाइन खींच देनी है। बन गया हमारा distance time graph for uniform motion. ठीक है, अब देखो इस लाइन से हमें पता चल रहा है कि ये जो बस की स्पीड है कांस्टेंट है, मतलब एक ही लाइन पे चल रही है ना, तो रुकी हुई है, बस की स्पीड चेंज नहीं हो रही है। ये बस हमारा दो मिनट में एक किलोमीटर, चार मिनट में दो किलोमीटर, छह मिनट में तीन किलोमीटर कवर कर रहा है। डिस्टेंस तो हमें पता है, हमें टाइम भी पता है। अब हम स्पीड कैसे निकाल सकते हैं? देखो, हम डिस्टेंस टाइम ग्राफ का यूज करके पहली चीज तो स्पीड निकाल सकते हैं। स्पीड कैसे निकालेंगे हम? डिस्टेंस अपॉन टाइम स्पीड का फॉर्मूला होता है। यहाँ पर डिस्टेंस हमें पता है कि भाई एक किलोमीटर, ठीक है, एक किलोमीटर जा रही है और वो भी कितने मिनट में, दो मिनट में, दो मिनट में, ठीक है। लेकिन एक बात का ध्यान रखना, या तो हम किलोमीटर आवर में यहाँ पर वैल्यू लेकर आएंगे या मीटर में, मीटर पर सेकंड में लेकर आएंगे। तो यहाँ पर किलोमीटर दिया है, मिनट को हम आवर में कन्वर्ट करते हैं, तो कुछ नहीं करना है, मल्टीप्लाई कर देना है सिक्सटी से। जितना भी हमें मिनट को आवर में कन्वर्ट करना है उसके लिए हमें सिर्फ मल्टीप्लाई करना है सिक्सटी से। टू वन जा टू, टू थर्टी जा सिक्सटी, हमारा स्पीड कितना आ गया, थर्टी किलोमीटर पर आवर। ये सिक्सटी से मल्टीप्लाई हमने क्यों किया, ताकि हम इस मिनट को आवर में कन्वर्ट कर सकें, ठीक है। तो हमें, हमने देखा डिस्टेंस टाइम ग्राफ जैसे ही हमने प्लॉट किया हमने स्पीड निकाल लिया। अब हम आगे एक और चीज देख सकते हैं कि फ्रॉम द ग्राफ, ये जो स्पीड टाइम ग्राफ है, इस ग्राफ से हम उस ऑब्जेक्ट के इंस्टेंट टाइम पर भी स्पीड निकाल सकते हैं। मतलब कोई ऑब्जेक्ट है वो यहां से लेकर यहां तक के बीच में कितनी स्पीड से चला, मतलब इस टाइम में ये गाड़ी कितनी स्पीड से चल रही थी, ये भी हम पता कर सकते हैं। उसके लिए क्या फॉर्मूला है, final position minus initial position. Final position का मतलब आपको पता है जहां पर गाड़ी पहुंची है, तो यहां से गाड़ी चली है और यहां पर पहुंची है, इसी के बीच का हमें स्पीड निकालना है। फाइनल पोजीशन ये हुआ हमारा फाइव, फाइव किलोमीटर, ये सारी चीजें आपको किलोमीटर में दी गई है ना, तो फाइव किलोमीटर हुआ हमारा फाइनल पोजीशन और इनिशियल पोजीशन हमारा कितना हुआ, टू किलोमीटर। तो इसको निकालने के लिए हम क्या कर सकते हैं, five minus two upon final time minus initial time, मतलब यहां पर कितना टाइम था, फाइनल टाइम कितना था, दस मिनट, ठीक है। तो दस मिनट माइनस इनिशियल टाइम कितना था, चार मिनट, चार मिनट, दस माइनस चार। अब इसको कैलकुलेट करेंगे तो भाई अपना आएगा थ्री अपॉन सिक्स यानी वन अपॉन टू, यानी मल्टीप्लाई फिर से करेंगे हम अगर इसका सिक्सटी से, क्योंकि हमें मिनट में तो लाना नहीं है, आवर में लाना है, तो टू वन जा टू, टू थर्टी जा सिक्सटी, फिर से हमारी वही स्पीड आ गई है तीस किलोमीटर पर आवर। मतलब गाड़ी हमारी लगातार एक ही स्पीड से चल रही थी, चाहे यहां से यहां जोड़ लो, यहां से यहां जोड़ लो, यहां से यहां जोड़ लो, हर टाइम में इस गाड़ी की स्पीड इतनी ही थी, थर्टी किलोमीटर पर आवर। हमने पिछले स्लाइड में भी देखा, पिछले स्लाइड में कि थर्टी किलोमीटर पर आवर, जब हमने यहां से यहां जोड़ा था तब भी तीस किलोमीटर आ रहा था, हमने यहां से लेकर यहां तक गाड़ी की स्पीड जोड़ी तब भी थर्टी किलोमीटर आ रहा था। मतलब ये यूनिफॉर्म motion का ग्राफ था। The graph is a straight line and the motion of the bus is also uniform. जो यूनिफॉर्म motion में हम ग्राफ बनाते हैं ना, वो एकदम स्ट्रेट लाइन बनता है। जैसे देखो ये स्ट्रेट लाइन है ना, एकदम सीधी लाइन है। तो यूनिफॉर्म motion के लिए जब हम ग्राफ प्लॉट करते हैं तो ध्यान रखना लाइन सीधी होनी चाहिए और इसके साथ साथ जो बस है वो यूनिफॉर्म स्पीड से चलनी चाहिए। जैसे हमने अभी पीछे कैलकुलेट किया था ना कि हर समय उस गाड़ी की, उस बस की स्पीड तीस किलोमीटर प्रति घंटे थी, तो ये यूनिफॉर्म स्पीड से चल रही है। तो ये है यूनिफॉर्म motion का ग्राफ। मेन आपको बस करना क्या है, ये है एक्चुअल में बस ये करना है, आपको ग्राफ प्लॉट कर देना है, ये लाइन खींच देनी है, आपका ग्राफ प्लॉट हो जाता है। स्पीड कैलकुलेट करने के लिए बोलेगा तो आप यहाँ से स्पीड भी कैलकुलेट कर सकते हो, जैसे मैंने डिस्टेंस अपॉन टाइम का फॉर्मूला बताया, ठीक है। किसी पर्टिकुलर टाइम में आपको स्पीड कैलकुलेट करना है तो ये फॉर्मूले का यूज करना, final position minus initial position upon final time minus initial time, आपका स्पीड किसी भी पॉइंट पर निकल जाएगा। तो ये तो रहा भाई uniform motion. Let's move to non uniform motion या accelerated motion. Table 8.2 shows the distance traveled by a car in a time interval of 2 seconds. अब हम नॉन यूनिफॉर्म स्पीड से चल रहे ऑब्जेक्ट के motion को ग्राफ में प्लॉट करना सीखेंगे। हम सीखेंगे कि अगर कोई गाड़ी है जो लगातार अपनी स्पीड को कम कर रही है, तेज कर रही है, तो इस चीज को हम ग्राफ में कैसे दिखाएंगे। हमने इसके लिए एक गाड़ी लिया और उस गाड़ी के मूवमेंट को ऑब्जर्व किया। हमने देखा कि भाई ये जो गाड़ी है ये स्विफ्ट डिजायर है, गाड़ी का नाम क्या है, डिजायर है, ठीक है। अब ये गाड़ी है जो पहले 2 सेकंड में 1 मीटर चलती है, अगले 2 सेकंड में ये 4 मीटर तक पहुंच जाती है, अगले 2 सेकंड में ये 4 मीटर से 9 मीटर तक पहुंच जाती है और अगले 2 सेकंड में ये गाड़ी 9 मीटर से 16 मीटर तक पहुंच जाती है। मतलब देख रहे हो कॉन्स्टेंटली ये जो गाड़ी है अपनी स्पीड चेंज कर रही है। यहाँ पर इसने 3 किलोमीटर और बढ़ा दिया, यहाँ पर इसने 5 और किलोमीटर बढ़ा दिया, इसने 7 और किलोमीटर बढ़ा दिया, मतलब लगातार स्पीड चेंज हो रही है। इस चीज को हमें अगर ग्राफ में प्लॉट करना है तो कैसे करेंगे? हमें ऑलरेडी यहाँ पर पता है कि हमें प्लॉट क्या करना है। हमें किसी भी ग्राफ को प्लॉट करने से पहले इस रॉ डाटा की जरूरत जरूर पड़ती है। हमें पता तो होना चाहिए ना भाई कि कितना टाइम है, कितना डिस्टेंस है। अब हम इस चीज को आसानी से प्लॉट कर लेंगे। Plotting the graph of non linear motion. आपके एग्जाम में ये जो डाटा है ये दिया रहेगा क्वेश्चन में, आपको बस प्लॉट करना सीखना है, ठीक है। तो प्लॉट करने के लिए क्या हमें हमें वही दोबारा फिर से एक्स एक्सिस बना लेनी है और फिर वाई एक्सिस बना लेना है। एक्स एक्सिस हॉरिजॉन्टल लाइन हो गई और वाई एक्सिस हमारा वर्टिकल लाइन हो गया। अब इन लाइंस में हमें यहाँ पर ये जो वैल्यू दी गई है ना, इसी को लिख देना है। टाइम वाले में 0 2 4 6 ऐसे लिखो, तो हमने यहाँ पर लिख दिया 0 2 4 6 8 10 12, और डिस्टेंस भी हमने लिख दिया 5 10 12 20 25 30 35। अब हमें इसे ग्राफ में प्लॉट करना है। सबसे पहले तो वो पॉइंट ढूंढो। हमारा पहला पॉइंट क्या है? पहला पॉइंट हमारा क्या है, ये देखो यहाँ पर लिखा गया है कि भाई 2 सेकंड में हमारी गाड़ी 1 मीटर जाती है। मतलब 2 सेकंड कहाँ है, यहाँ है। 1 मीटर कहाँ है, कुछ यहाँ आता है ना 1 मीटर, तो यहाँ पॉइंट बना लिया हमने। ऐसे ही दूसरा पॉइंट हमने बनाया कि भाई 4 सेकंड में हमारी गाड़ी 4 मीटर जा रही है, 4 मीटर हमारा यहाँ आता है, ये 5 मीटर है, 5 मीटर से एक कम हमारा 4 मीटर यहाँ आता है। तो ऐसे ऐसे आप देखोगे ना, इन सारी चीजों को जब आप पॉइंट बनाना चालू करोगे ना, तो आप सारी पॉइंट ऐसे बना पाओगे।
बस इन्हीं पॉइंट से कनेक्ट होते हुए एक लाइन ड्रॉ कर दो, बन गया आपका नॉन यूनिफॉर्म motion या एक्सेलरेटेड motion का ग्राफ। कितना सिंपल था। The nature of this graph shows non linear variation of the distance travelled by the car with time. इस लाइन ग्राफ में आप देख सकते हो कि धीरे-धीरे हमारी ये जो ग्राफ है ना, ये, ये पहले इधर गई फिर इधर पहुंची, मतलब सीधा नहीं है, ये नॉन लीनियर है ना। आप देख सकते हो कि ये जो ग्राफ है ये नॉन लीनियर है और इसलिए ये जो ग्राफ है ये नॉन यूनिफॉर्म स्पीड को दिखा रही है कि कोई ऑब्जेक्ट है वो लगातार अपनी स्पीड बदल रहा है, तभी ऐसी ग्राफ दिखाई देती है। तो अब तक हमने क्या-क्या पढ़ लिया? अब तक हमने पढ़ लिया कि भाई अगर कोई गाड़ी है वो यूनिफॉर्म स्पीड से चल रही है तो उसका ग्राफ कुछ ऐसे बनता है, कोई गाड़ी है जो नॉन यूनिफॉर्म स्पीड से चल रही है तो उसका ग्राफ कुछ ऐसे बनता है। अब कोई ऑब्जेक्ट अगर रेस्ट पर है, रुका हुआ है, तब उसका ग्राफ कैसे बनेगा? सिंपल सी चीज है भाई, हम मान लेते हैं कि हमारा एक कार है, मान लेते हैं हमारी एक कार है, ठीक है। अब इस कार की, अ, हम स्पीड भी पता करते हैं कि ये जो कार है ना, ये एक मीटर, दो मीटर, तीन मीटर, मतलब यहाँ दो मीटर तक पहुंचती है, उसके बाद रुक जाती है, यहीं पर रेस्ट में हो जाती है, यहीं पर खड़ी हो जाती है। तो हम देखेंगे कि भाई हमारी गाड़ी है वो चार सेकंड में दो मीटर गई, फिर यहीं पर आके रुक गई, मतलब यहाँ पर ले आएंगे हम और ऐसी सीधी लाइन ड्रॉ कर देंगे, मतलब रुक गई, रेस्ट पे आ गई। तो हमने देख लिया यूनिफॉर्म स्पीड के लिए हमारा जो लाइन ग्राफ होगा वो कुछ ऐसा होगा, नॉन यूनिफॉर्म के लिए कुछ ऐसा होगा और रेस्ट के लिए कुछ ऐसा होगा, एकदम एकदम सीधी लाइन, ठीक है। तो ये था हमारा डिस्टेंस टाइम ग्राफ। अब हम सीखेंगे velocity time graph. Topic number 8.4.2 velocity time graph. ये वेलोसिटी टाइम ग्राफ क्या है, इसे कैसे प्लॉट करते हैं, ये हम सीखेंगे इस टॉपिक में। अभी तक हमने ऑलरेडी एक ग्राफ के बारे में सीख लिया है, डिस्टेंस टाइम ग्राफ को प्लॉट कैसे करते हैं अलग-अलग motion में, uniform motion, non uniform motion, rest पर जब होती है गाड़ी, तो इन तीनों कंडीशंस में हमने डिस्टेंस टाइम ग्राफ प्लॉट करना सीख लिया। अब हम सीखेंगे कि भाई वेलोसिटी टाइम ग्राफ क्या है और इसे कैसे प्लॉट करते हैं, इसका क्या काम होता है, हम, हम ये ग्राफ बनाते क्यों हैं। चलो पढ़ते हैं। The variation in velocity with time for an object moving in a straight line can be represented by a velocity time graph. भाई आपसे यहां पर सिंपली कह रहा है कि हम वेलोसिटी टाइम ग्राफ का यूज कहां करते हैं, ताकि हम आपको ये दिखा पाए, हम आपको आसान भाषा में ये दिखा पाए कि कोई भी ऑब्जेक्ट अपनी कितनी वेलोसिटी चेंज कर रही है। वेलोसिटी का मतलब तो पता है ना, स्पीड। स्पीड, किसी भी ऑब्जेक्ट की गति को हम वेलोसिटी या स्पीड कहते हैं, ठीक है। वेलोसिटी और स्पीड में बस थोड़ा सा अंतर है, स्पीड डायरेक्शन को नहीं बताता, वेलोसिटी डायरेक्शन को बताता है, बस इतना अंतर है, ठीक है।
तो वेलोसिटी टाइम ग्राफ हमें यह बताती है कि भाई कोई भी ऑब्जेक्ट है वो कितने टाइम में कौन से स्पीड से चल रहा है। एक सेकंड में कितने स्पीड से चल रहा है, दो सेकंड में कितने स्पीड से चल रहा है, तीन सेकंड में कितने स्पीड से चल रहा है, चार सेकंड में कितने स्पीड से चल रहा है, ये हमें बताता है वेलोसिटी टाइम ग्राफ। ठीक है, समझ में आया? In this graph time is represented along the x axis and the velocity is represented along the y axis. हम जैसे डिस्टेंस टाइम ग्राफ हमने प्लॉट किया था, बिल्कुल वैसे ही हम वेलोसिटी टाइम ग्राफ प्लॉट करेंगे। वेलोसिटी टाइम ग्राफ में जो एक्स एक्सिस है, दैट मींस ये वाला जो एक्सिस है, इस एक्सिस पर हम टाइम को रखेंगे और जो वाई एक्सिस है इस एक्सिस पर हम वेलोसिटी यानी किसी भी ऑब्जेक्ट के स्पीड को रखेंगे और इस तरीके से हम प्लॉट करेंगे इसके ग्राफ को। चलो सीखते हैं, लेकिन सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि भाई वेलोसिटी टाइम ग्राफ हम बनाते क्यों हैं? दो चीजों के लिए, ताकि हमें किसी भी ऑब्जेक्ट की एसिलरेशन पता चल सके कि कोई भी ऑब्जेक्ट कितना एसिलरेट कर रहा है, कितने टाइम में अपनी कितनी स्पीड बढ़ा रहा है। दूसरा, हमें यह भी पता चल सके कि भाई वो ऑब्जेक्ट कितना डिस्टेंस कवर कर रहा है। ये दो चीजें हमें वेलोसिटी टाइम ग्राफ बताती है। ठीक है, चलो तो मेरे भाई बिल्कुल जैसे डिस्टेंस टाइम ग्राफ का हमने ग्राफ प्लॉट किया था, बिल्कुल वैसे ही हम वेलोसिटी टाइम ग्राफ का ग्राफ प्लॉट करेंगे, लेकिन डिस्टेंस टाइम ग्राफ की तरह वेलोसिटी टाइम ग्राफ भी तीन अलग-अलग केसेस में प्लॉट होती है, या यूं कह लें कि भाई वेलोसिटी टाइम ग्राफ से भी आपके एग्जाम में तीन अलग-अलग तरीके के क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं। सबसे पहला, अगर कोई गाड़ी एसिलरेट नहीं कर रही है, या मतलब ऐसे कह के आ जाएगा आपके एग्जाम में डायरेक्टली ऐसे क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि plot a velocity time graph for zero acceleration या फॉर कांस्टेंट वेलोसिटी। तो अब इसके ग्राफ को कैसे प्लॉट करोगे? सबसे नंबर वन केस तो हमारा यही आता है कि हमें वेलोसिटी टाइम ग्राफ प्लॉट करना है तब जब कोई भी ऑब्जेक्ट अपनी स्पीड न बढ़ा रहा है न घटा रहा है, मतलब जीरो एसिलरेशन है। इस केस में हम वेलोसिटी टाइम ग्राफ कैसे प्लॉट करेंगे, एक एग्जाम्पल लेते हैं और उसके बाद हम इसी ऑब्जेक्ट के motion को ग्राफ में प्लॉट करना सीखेंगे। एग्जाम्पल क्या है, देखो आपसे कह रहा है कि भाई plot a velocity time graph for a car moving with constant velocity of 40 kilometre per hour. कह रहा है भाई कि एक कार है हमारी, ये कार है हमारी, और ये कार जब जीरो, जब जीरो मिनट में थी तब भी इसकी स्पीड 40 किलोमीटर पर आवर थी।
जब ये एक मिनट तक पहुंची तब भी जो इसकी स्पीड है ये 40 किलोमीटर पर आवर ही है। मतलब वेलोसिटी चेंज नहीं हो रही है टाइम के साथ, टाइम बढ़ रहा है लेकिन इसकी वेलोसिटी वही कांस्टेंट है। हर जगह पहुंचने पर इस कार की वेलोसिटी उतनी ही है, 40 किलोमीटर पर आवर की स्पीड से ही ये कार हर जगह चल रही है। अब आपको इसके लिए वेलोसिटी टाइम ग्राफ को प्लॉट करना है, क्या करोगे? चलो देखते हैं velocity time graph for zero acceleration. अगर किसी भी ऑब्जेक्ट की स्पीड बदलती नहीं है, जैसे हमने कार की स्पीड देखी ना, 40 किलोमीटर पर आवर के हिसाब से ही वो कार चल रही है, अपना वेलोसिटी या स्पीड वो बदल नहीं रही है। तो इस केस में हम कैसे प्लॉट करेंगे? हमारे पास कुछ डाटा तो है ना, हमारे पास डाटा है कि भाई एक मिनट, एक मिनट में, दो मिनट में, ठीक है, तीन मिनट में, चार मिनट में, पांच मिनट में, छह मिनट में, हर टाइम में इस गाड़ी की स्पीड 40 किलोमीटर प्रति घंटे ही रही है। तो इसका ग्राफ कैसे प्लॉट करेंगे? हमें ग्राफ प्लॉट करने के लिए वही सेम करना है, हमें एक एक्स एक्सिस ले लेना है, एक्स एक्सिस, और एक्स एक्सिस पर हम लिखेंगे टाइम। हमने यहाँ लिख दिया एक मिनट, दो मिनट, सॉरी घंटे में है ये, एक घंटे हमने लिख दिया, दो घंटे लिख दिया, तीन घंटे लिख दिया, चार घंटे, पांच घंटे, छह घंटे, हमने एक्स एक्सिस पर इसे प्लॉट कर दिया। वाई एक्सिस पर हमें उस कार की स्पीड लिखनी है। तो हमारी कार तो 40 घंटे के हिसाब से चल रही है, लेकिन हम और भी वेलोसिटी रख देते हैं यहाँ पर, 10, 20, 30, 40, 50, 60 हमने रख दिया। अब हमें अपने गिवन कंडीशन पर, गिवन कंडीशन क्या है कि भाई एक कार है जो 40 किलोमीटर प्रति घंटे के हिसाब से चल रही है, जब वो एक घंटे बाद पहुंची तब भी 40 किलोमीटर, मतलब हर टाइम टाइम बदल रहा है लेकिन इसकी स्पीड नहीं बदल रही है, इसकी स्पीड कांस्टेंट है। तो जब भी जीरो एसिलरेशन हो किसी गाड़ी की या वो गाड़ी एक ही स्पीड से चल रही हो, तो हमारा जो वेलोसिटी टाइम ग्राफ होता है ना, वो एक स्ट्रेट लाइन होता है। देखो 40 किलोमीटर प्रति घंटे के हिसाब से ये गाड़ी चल रही है, चाहे कितना भी टाइम हो गया, एक घंटे, दो घंटे, तीन घंटे, हर समय इस गाड़ी की स्पीड 40 किलोमीटर प्रति घंटे ही है। तो ये कंडीशन दिया था, हमने ग्राफ प्लॉट कर दिया, ठीक है, कोई दिक्कत तो नहीं है यहां पर। अब देखो हमें दो चीजें पता चल सकती हैं वेलोसिटी टाइम ग्राफ से। सबसे पहला तो एसिलरेशन हम पता कर सकते हैं। एसिलरेशन कैसे पता करेंगे हम, चलो इसको प्लॉट करके रखता हूं मैं। एसिलरेशन का फॉर्मूला तो आपको पता होगा ना, acceleration equal to final velocity minus initial velocity upon time taken, ठीक है। फाइनल वेलोसिटी मतलब गाड़ी कितने स्पीड से फाइनली पहुंची है, और u का मतलब इनिशियली कितनी स्पीड से चली है। तो यहां पर भी 40 है, यहां पर भी 40 है, तो दोनों जगह हम क्या लिखेंगे, 40 माइनस 40 अपॉन टाइम कितना लगा, मान लो 6 घंटे लगा, ठीक है। तो 40 और 40 जीरो आ गया ये तो, तो जीरो एसिलरेशन हुआ ना यहाँ पर। ये देखो एसिलरेशन कितना हुआ, जीरो।
जीरो किलोमीटर आवर का माइनस टू। तो हमारा एक्सेलरेशन कितना हुआ, जीरो किलोमीटर हुआ, क्योंकि भाई ये जो हमारी गाड़ी है ये स्पीड बदल ही नहीं रही है, स्पीड बदल ही नहीं रही है, तो एक्सेलरेशन कैसे चेंज होगा, एक्सेलरेशन तो जीरो ही होगा। ठीक है, तो सबसे पहले हम वेलोसिटी टाइम ग्राफ से एक्सेलरेशन निकालते हैं और दूसरी जो चीज हम पता कर सकते हैं वो है distance at any point of time. मान लो आपसे क्वेश्चन में ये कह दिया है कि भाई जब गाड़ी हमारी दो घंटे से चार घंटे तक चलती है तो इसके बीच में उस गाड़ी ने कितना डिस्टेंस कवर किया ये पता करो। तो कैसे करोगे? देखो सिंपल सी चीज है, अगर हमें डिस्टेंस फाइंड करने के लिए बोल दे, अगर हमें वेलोसिटी टाइम ग्राफ में डिस्टेंस को पता करने के लिए कह दे तो आप क्या करोगे? मान लो हमें कह दिया कि भाई दो घंटे से चार घंटे के बीच में गाड़ी कितना चली, उसका डिस्टेंस पता करो। तो सिंपल सी चीज है, क्या करना, सीधा एक परपेंडिकुलर लाइन खींच देना जो जाकर हमारे ग्राफ से टच हो जाए, एकदम परपेंडिकुलर लाइन, ठीक है। और ये जो रेक्टेंगल बन गया इसी की एरिया निकाल लो, आपको डिस्टेंस पता चल जाएगा। तो भाई रेक्टेंगल का एरिया क्या होता है, डिस्टेंस पता करने के लिए हमें यहां पर एरिया ऑफ रेक्टेंगल पता करना पड़ेगा। ये रेक्टेंगल बन गया ना पूरा, तो इसका एरिया अगर हमने पता कर लिया तो हम डिस्टेंस पता कर लेंगे। देखो एरिया ऑफ रेक्टेंगल हमें पता करना है, एरिया ऑफ रेक्टेंगल। अब एरिया ऑफ रेक्टेंगल आपको पता है लेंथ इनटू ब्रेथ होती है, मतलब लंबाई गुणे चौड़ाई, यही तो होता है ना एरिया इसका। तो भाई लंबाई कितनी है, चालीस है, ठीक है, जीरो से चलकर चालीस है, तो चालीस हमारी लंबाई हो गई, गुणे ब्रेथ कितना है, दो से चार, मतलब टू टू फोर, मतलब दो ही तो है ना, दो। तो हमारी ये जो डिस्टेंस निकल गई ये हो गई हमारी अस्सी किलोमीटर, ठीक है। तो भाई हम पहली चीज क्या निकाल सकते हैं, पहली चीज हम एसिलरेशन निकाल सकते हैं जो मैंने आपको फॉर्मूले से निकाल कर दिखाया। इस केस में जब वेलोसिटी चेंज नहीं होती तो इस केस में हमारा एसिलरेशन जीरो होता है, मैंने आपको अभी निकाल कर दिखाया। और दूसरा जो हमने अभी आपको निकाल कर दिखाया वो है कि भाई हम distance sorry velocity time graph से किसी भी ऑब्जेक्ट के डिस्टेंस को भी पता कर सकते हैं कि कोई भी ऑब्जेक्ट मान लो दो से चार के बीच में कितना चला, ये पूछ दिया, तो भाई हम डिस्टेंस पता कर सकते हैं। अब हम बनाएंगे कि भाई वेलोसिटी टाइम ग्राफ जब यूनिफॉर्म एक्सेलरेशन हो। यूनिफॉर्म एक्सेलरेशन हमने पढ़ा है जब कोई ऑब्जेक्ट अपनी यूनिफॉर्मली स्पीड चेंज करे। अच्छा एक एग्जांपल देखो, ये ऑब्जेक्ट है, मान लो ये बंदा है, ये नीचे गिर रहा है, ये नीचे गिर रहा है, एक मिनट में नीचे गिरते टाइम इसकी वेलोसिटी दो मीटर पर सेकंड हो गई, मतलब एक सेकंड में ये दो मीटर पर सेकंड की वेलोसिटी तक पहुंच गया।
अगले एक सेकंड में ये चार मीटर वेलोसिटी तक पहुंच गया, अगले एक सेकंड में ये छह मीटर पर सेकंड वेलोसिटी तक पहुंच गया, अगले एक सेकंड में ये आठ मीटर पर सेकंड वेलोसिटी तक पहुंच गया। तो इस तरीके की चेंज ऑफ एसिलरेशन को हम यूनिफॉर्म एसिलरेशन कहते हैं। यूनिफॉर्म क्यों कहते हैं? क्योंकि हर बार इसने अपनी प्लस टू स्पीड बढ़ाई, प्लस टू इसने हर बार स्पीड बढ़ाई। यहां से दो प्लस दो चार, चार प्लस दो छह, छह प्लस दो आठ। तो इस तरीके के एसिलरेशन को हम यूनिफॉर्म एसिलरेशन कहते हैं। तो भाई अब आपको ग्राफ प्लॉट करना है यूनिफॉर्म एसिलरेशन के लिए। सबसे पहले हमें चाहिए डाटा, हमें चाहिए कि भाई कितनी वेलोसिटी से गिर रहा है वो ऑब्जेक्ट और कितना टाइम ले रहा है। ये दोनों चीजें पता चल गई तो हम ग्राफ प्लॉट कर लेंगे, ठीक है। तो चलो इस बंदे के साथ क्या हो रहा है, जैसे ही एक सेकेंड बाद ये बंदा नीचे गिरता है तो ये देखता है कि ये दो मीटर पर सेकेंड की वेलोसिटी से नीचे गिर रहा है। अगले एक सेकेंड में ये देखता है कि भाई ये चार मीटर पर सेकेंड की वेलोसिटी से गिर रहा है। अगले एक सेकेंड में ये देखता है कि ये बंदा छह मीटर पर सेकेंड वेलोसिटी से गिर रहा है। अगले एक सेकेंड में ये देखता है कि ये बंदा आठ मीटर पर सेकेंड की वेलोसिटी से गिर रहा है। तो हमें यहां पर डाटा मिल गया। हमें क्या मिला? हमें मिला कि भाई हमारी जो हमारा जो बंदा है वो जीरो सेकेंड में जीरो वेलोसिटी, एक सेकेंड में दो, दो मीटर पर सेकेंड की वेलोसिटी, दो सेकेंड में चार मीटर पर सेकेंड की वेलोसिटी, तीन सेकेंड में छह मीटर पर सेकेंड की वेलोसिटी, चार सेकेंड में आठ मीटर पर सेकेंड की वेलोसिटी। हमें डाटा मिल गया। अब इस डाटा को हम ग्राफ में प्लॉट करना सीखेंगे, ठीक है। अब हमें टाइम भी पता चल गया है, वेलोसिटी भी पता चल गया है, फटाफट ग्राफ में प्लॉट कर डालो। देखो हमने यहां पर लिख दिया, हमने टाइम वन टू थ्री फोर फाइव सिक्स, ये टाइम हमने ले लिया एक्स एक्सिस पर, ठीक है। ये देखो बिल्कुल हम इसी डाटा के हिसाब से चलेंगे, जीरो वन टू थ्री फोर, ठीक है, फाइव सिक्स। चलो तो हमने यहां पर लिख दिया अपना टाइम और यहां पर हमने लिख दिया वेलोसिटी, ठीक है। अब ऑब्जेक्ट हमारा पहले एक सेकंड में दो मीटर पर सेकंड वेलोसिटी अटेन करता है। ये देखो यहां पर है ना, एक सेकंड में दो मीटर पर सेकंड की वेलोसिटी अटेन करता है। तो तुरंत दो मीटर, सॉरी एक सेकंड में दो मीटर, मतलब एक पॉइंट यहां आएगा। दो सेकंड में चार, तीन सेकंड में छह मीटर पर सेकंड की वेलोसिटी। ये मैं यहीं से देख के बता रहा हूं आपको, जो डाटा दिया होगा उसी डाटा के बेस पर आप ग्राफ प्लॉट करोगे, ठीक है। चार, चार सेकंड के बाद ये एट मीटर पर सेकंड की वेलोसिटी से चलता है, एट मीटर पर सेकंड, ठीक है।
पांच सेकंड के बाद ये 10 मीटर पर सेकंड की वेलोसिटी से चलता है और छह मीटर, छह सेकंड के बाद ये 12 मीटर पर सेकंड की वेलोसिटी से चलता है। ग्राफ प्लॉट करेंगे तो एकदम ऐसे हमारा ग्राफ कुछ प्लॉट हो जाएगा। तो ये जो ग्राफ प्लॉट हुआ, ये जीरो एसिलरेशन नहीं, यहां पर गलत लिख दिया है, ये हमारा यूनिफॉर्म एसिलरेशन के लिए है, ठीक है। जीरो एसिलरेशन के लिए तो ऐसे प्लॉट होता है ना, यूनिफॉर्म एसिलरेशन के लिए हमारा बिल्कुल ऐसे प्लॉट होता है, मतलब ये हमारी गाड़ी जो है ना वो यूनिफॉर्मली अपनी स्पीड बढ़ा रही है। पहले एक सेकंड में दो मीटर, दो सेकंड में चार मीटर, तीन सेकंड में छह मीटर पर सेकंड, चार सेकंड में आठ मीटर पर सेकंड, पांच सेकंड में दस मीटर पर सेकंड, छह सेकंड में बारह मीटर पर सेकंड। तो अपनी ये यूनिफॉर्मली स्पीड को बढ़ा रहा है। तो भाई जब वेलोसिटी टाइम ग्राफ हमें प्लॉट करना हुआ, किसका, जीरो एसिलरेशन नहीं, यूनिफॉर्म एसिलरेशन का, तो हम कैसे करेंगे, हम बिल्कुल एकदम ऐसे स्ट्रेट लाइन खींच देंगे अपने डाटा के अनुसार, ठीक है। तो यहां भी सेम जैसे हमने जीरो एसिलरेशन में एसिलरेशन पता किया था, वैसे हम यहां भी एसिलरेशन पता कर सकते हैं। मान लो हमें एसिलरेशन पता करना हुआ, इस गाड़ी का एसिलरेशन पता करना हुआ, तो हम क्या करेंगे, मान लो हमें यहां से लेकर यहां के बीच में ये गाड़ी अपना कितना एसिलरेशन चेंज की ये पता करना है, तो क्या करेंगे, final velocity minus initial velocity upon time कितना लगा। तो फाइनल वेलोसिटी यानी 10, फाइनल वेलोसिटी यानी 10, 10 माइनस इनिशियल वेलोसिटी यानी 4 अपॉन टाइम कितना लगा, टाइम कितना लगा भाई, जब 4 पर पहुंची थी तो 2 और 10 पर पहुंची है तो 5, ठीक है। तो टाइम भी हमारा फाइनल टाइम था हमारा 5, इनिशियल टाइम था हमारा 2, माइनस कर देंगे, ये हो जाएगा हमारा six upon three, three one जा थ्री टू जा, यानी एसिलरेशन कितना हुआ 2 मीटर सेकेंड का माइनस टू, ठीक है। केस नंबर 3, और केस नंबर 3 में हम देखेंगे कि भाई अगर कोई ऑब्जेक्ट नॉन यूनिफॉर्म एसिलरेट कर रही है तो उसके लिए हम वेलोसिटी टाइम ग्राफ कैसे प्लॉट करेंगे। अभी तक हमने जीरो एसिलरेशन देखा, यूनिफॉर्म एसिलरेशन देखा, अब हम देखेंगे कि नॉन यूनिफॉर्म एसिलरेशन में अगर कोई गाड़ी चल रही है तो इस चीज का वेलोसिटी टाइम ग्राफ कैसे प्लॉट करेंगे। एक एग्जाम्पल से समझते हैं। एक हमारा कार है, मान लो ये हमारी कार है, ठीक है, ये हमारी कार है और ये कार हमारी एक रोड पर चल रही है, ठीक है। जीरो मीटर पर जीरो सेकेंड में इस कार की वेलोसिटी जीरो मीटर पर सेकेंड है, और जैसे ही एक सेकेंड बाद ये अपनी वेलोसिटी यहां पर जब ये कार आती है तो हमें पता चलता है कि इसकी वेलोसिटी चेंज होकर तीन मीटर पर सेकेंड हो गई है।
फिर अगले एक सेकेंड बाद हमें पता चलता है कि इस कार की वेलोसिटी फिर से चेंज हो गई है और इस बार इसकी वेलोसिटी 8 मीटर पर सेकेंड हो गई है। अगले एक सेकेंड में हमें फिर पता चलता है कि भाई इस कार की वेलोसिटी फिर से चेंज हो गई है और इस बार इसकी वेलोसिटी मान लेते हैं हम 15 मीटर पर सेकेंड हो गई है। तो ऐसे एसिलरेशन को हम नॉन यूनिफॉर्म एसिलरेशन कहते हैं। डाटा तैयार करो, डाटा तैयार करते हैं। 0 मीटर में 0 वेलोसिटी थी, एक सेकेंड में 3 मीटर पर सेकेंड की वेलोसिटी है, 2 सेकेंड में 8 मीटर पर सेकेंड की वेलोसिटी है, 3 सेकेंड में 15 मीटर पर सेकेंड की वेलोसिटी है। इसी चीज को हमें ग्राफ में प्लॉट करना है, जीरो एसिलरेशन के लिए नहीं बल्कि नॉन यूनिफॉर्म एसिलरेशन के लिए, ठीक है। तो कैसे प्लॉट करेंगे, हमारे पास वैल्यू है, हमारे पास क्या क्या वैल्यू है कि जीरो में जीरो और एक सेकेंड में तीन, तो एक सेकेंड में तीन, थ्री हमारा कहीं यहां पर आएगा, ठीक है। एक सेकेंड में थ्री हम यहां पॉइंट बनाते हैं, ठीक है। अब फिर और देखते हैं, दो सेकेंड में आठ मीटर पर सेकेंड, दो सेकेंड में आठ, ये आ, हमारा यहां पर कहीं आएगा ये पॉइंट, ठीक है। और उसके बाद फिर से देखते हैं, तीन सेकेंड में पंद्रह मीटर पर सेकेंड की वेलोसिटी, तीन सेकेंड में पंद्रह मीटर मतलब कहीं ऊपर, तो हमारा कर्व लाइन बन जाएगा, कुछ ऐसे बनेगा, ऐसे है। याद रखना जब हमारा नॉन यूनिफॉर्म एसिलरेशन होता है ना तो ग्राफ कुछ ऐसे कर्व बनता है, ऐसे कुछ ऐसे बनता है। तो this is all about this part. Second part में हमने इतना पढ़ना था जो हमने पढ़ लिया। हमें जो दो बहुत महत्वपूर्ण चीजें पढ़नी थी, distance time graph, velocity time graph, I think कि वो आप समझ गए होंगे। और वेलोसिटी टाइम ग्राफ से हमें एसिलरेशन निकालना, डिस्टेंस निकालना, जैसा हमने पहले केस में निकाल कर दिखाया था, ये हमने कर लिया है। तो I hope video पसंद आया होगा। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक जरूर करें, चैनल पर पहली बार आए हैं चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं एक और धमाकेदार नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए सत श्री अकाल और जय हिंद।